दोस्तों, क्यों आप फेल हो जाते हो application को बनवाने के बाद? भले ही आप उस पर अच्छा खासा पैसा इन्वेस्ट कर दो प्रमोशन में, या फिर आप उसे बहुत ज़्यादा शेयर कर रहे हो, मार्केटिंग आपने बहुत अच्छी की है, लेकिन अगर आपको ये नहीं पता है कि आपका टारगेटेड ऑडियंस क्या है, तो आप कैसा भी application बनवा लीजिए वो फेल ही हो जाओगे। क्योंकि दोस्तों क्या होता है, application बनवाने में जो हमें कॉस्ट पे करना पड़ता है किसी developer को, एंड वो कॉस्ट भी जब आप रिकवर नहीं कर पाते हो उस टाइम, पहली बात तो दुख भी बहुत ज़्यादा होता है, एंड नेक्स्ट टाइम आप किसी भी बिजनेस में या नेक्स्ट टाइम आप application बनवाने के बारे में सोचोगे भी नहीं। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि दोस्तों किसी भी राही को, कोई भी राही को अगर मंजिल का पता ना हो तो भटकता ही रहेगा। आपको अगर नहीं पता है कि आपको जाना कहाँ है तो आप रास्ते में भटकते ही रहोगे। तो टारगेटेड ऑडियंस application, ये जो वर्ड है बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप application के बारे में समझना चाहते हो या application बनवाने के बारे में भविष्य में सोच रहे हो, या फिर आपने application बनवा लिया है, तो भी आपको ये वीडियो पूरा एंड तक देखना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में पूरा एंड तक मैं अच्छे से आपको बताऊंगा कि टारगेटेड ऑडियंस application क्या है, इसका फायदा क्या होता है, एग्जैक्टली इससे आप, अ, मतलब जो नॉर्मल एप्लीकेशंस होते हैं उनसे कितना ज़्यादा अर्न कर सकते हो। ठीक है, सबसे पहले दोस्तों हम टॉपिक पे बात करेंगे कि आपका टारगेटेड ऑडियंस क्या है जब आप application बनवाते हो, या फिर टारगेटेड ऑडियंस application का मतलब क्या है। दोस्तों टारगेटेड ऑडियंस application का मतलब ही ये है कि जो आप application बनवा रहे हो या जो application आपने खुद बनाया वो किसके लिए है। क्या वो बच्चों के लिए है, क्या वो बड़ों के लिए है, या फिर वो बिजनेसमैन के लिए है, या फिर जो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं क्या वो, वो application उनके लिए है, या फिर जो स्पोर्ट्स में ज़्यादा इंटरेस्ट रखते हैं क्या वो application उनके लिए है, या फिर वो application गैम्बलिंग है, या फिर वो application एक स्टोरी बुक है जो, जो सिर्फ रीड करते हैं बुक्स वगैरह उनके लिए है, या फिर वो application उन एजेड पर्सन के लिए है जो ज़्यादा किस्से कहानियों पे विश्वास करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहला पॉइंट यही हो, मतलब मेन टारगेटेड ऑडियंस application. देखो शब्द जो मैंने आपको बोला इसमें ही पूरा उसका मतलब है। आप application जो बना रहे हो वो बना किसके लिए रहे हो, सिंपल मतलब इसका, आपका जो application है आप उस application में टारगेट किसको कर रहे हो। इसके दो फायदे होते हैं दोस्तों। सबसे पहला, अगर आपको ये पता चल गया कि आपका application किन लोगों को टारगेट कर रहा है, ठीक है, तो आप जो आपको चाहिए वो सीधा आपको मतलब सीधा सीधा आपको मिल जा रहा है। अगर आप उसका प्रमोशन भी एडवर्ड या फेसबुक बूस्टिंग पे जब आप जाओगे तो टारगेटेड ऑडियंस आप वहां पे सेलेक्ट करोगे, आपको मतलब जो चाहिए जैसे ऑडियंस चाहिए वैसे मिल जाएंगे। जैसे मेरे चैनल पे application development से रिलेटेड मैं वीडियो बनाता हूँ, अगर मुझे मेरे हर व्यूज पे ऑब्वियसली जो इंटरेस्टेड है वही देखते हैं, लेकिन हर व्यूज पे मुझे वैसी ऑर्डर मिले जैसे मैं चाहता हूँ, मैं हमेशा खुश रहूंगा। ठीक है, तो मैं मेरे टारगेटेड ऑडियंस को भले मेरे चैनल पे 23,000 सब्सक्राइबर्स है, लेकिन मेरे देखने वाले 1000 अराउंड व्यूज आते हैं जो मेरे, वो बिल्कुल मेरे टारगेटेड ऑडियंस है। ठीक है, क्योंकि अगर मैं ये वीडियोस मिक्स करता इस चैनल पे या फिर इस वीडियो को ऐसी जगह प्रमोट करता जहां पे मेरे वीडियोस में कोई इंटरेस्टेड नहीं होगा तो वहां से मैं रेवेन्यू ही जनरेट नहीं कर पाऊंगा, ठीक है। तो टारगेटेड application को आप कैसे पहचानोगे, मतलब आप, आपको application अभी तक आपने जो भी बनाया होगा वो application आपको कैसे समझ में आएगा। थर्ड पॉइंट में आपको मैं बताऊंगा कि उससे आपका फायदा क्या होगा एग्जैक्टली, ठीक है, मतलब आप उससे और ज्यादा रेवेन्यू कैसे करोगे। ये जो सेकंड पॉइंट है कि आप अपने application को पहचानोगे कैसे कि आपका application किसके लिए है, ठीक है। देखो दोस्तों, अगर तो आपका application e-commerce application है, फर्ज कीजिए आपका application आपने एक, एक e-commerce application बना लिया है, तो उस सिचुएशन में आपके जो ऑडियंस है वो 15 से लेके 25 या 30 तक या 40 कह लीजिए, इस उम्र के ज्यादा लोग आपके टारगेटेड ऑडियंस होंगे, क्योंकि बच्चे ज्यादा शॉपिंग नहीं करते हैं, ठीक है। अबाव 15 जो रहते हैं वही ज्यादा शॉपिंग करते हैं, ठीक है। अब शॉपिंग में भी आपको ये सोचना है आपने आप बेच क्या रहे हो, ठीक है। अगर तो आप बुक्स बेच रहे हो तो 40 तक जाने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। 15 से लेके 25 तक के बीच में आपके ऑडियंस से ज्यादा टारगेटेड ऑडियंस होंगे, क्योंकि वही ज्यादा बुक्स वगैरह में इंटरेस्ट रखते हैं, ठीक है। अब मतलब अगर आप उसके अंदर क्लोथ्स वगैरह बेच रहे हो या वुमेन्स के जो जो भी उनके कपड़े रहते हैं वो ज्यादा बेच रहे हो, तो वहां पे आपका टारगेटेड ऑडियंस क्या है, सिर्फ वुमेन्स ही है। आप मेंस को तो अगर आप मेंस के सामने वो प्रमोट करोगे तो क्या वो लेंगे, नहीं लेंगे, वुमेन्स के सामने ही आपको प्रमोट करना पड़ेगा, ठीक है। अब अगर आपका application ऐसा है कि आप उसमें वीडियो सेल कर रहे हो लाइक नेटफ्लिक्स, अमेजॉन प्राइम, ठीक है, तो इस सिचुएशन में आपके टारगेटेड ऑडियंस रहेंगे यंगस्टर्स, क्योंकि एंटरप्रेन्योर्स जो रहते हैं अबाउट 24 या 25, उनके पास ज्यादा समय नहीं रहता है कि वो फिल्म्स देखें, मूवीज देखें, ठीक है। और हमारे इंडिया में सबसे ज्यादा यंगस्टर्स हैं, आप, आपको पता ही होगा। तो उस टाइम आपके टारगेटेड ऑडियंस रहते हैं 14 या 12, उस उम्र से लेके 24 या 22, 24 तक, ये आपके टारगेटेड ऑडियंस है, ठीक है। अगर आपने वीडियो स्टेटस का application बनवाया है, ठीक है, उस समय आपके टारगेटेड ऑडियंस रहेंगे 12 या 13 कह लीजिए, वहां से लेके 25 या 28 तक ये आपके टारगेट, बट उसमें आप 40 तक भी रख सकते हो, क्योंकि जिनके पास टाइम वो मतलब जो फ्री बैठे रहते हैं वो भी वॉच करते हैं, तो आप 40 तक जा सकते हो इसमें, इस बीच में, ठीक है। मेन चीज है, अगर अब देखो, अगर आपने एक गैम्बलिंग का application बनवा लिया, ठीक है, उस टाइम पे आपके टारगेटेड ऑडियंस बहुत कम रहेंगे, क्योंकि आपको पता है सटका मटका ये सब जो इस टाइप के एप्लीकेशंस रहते हैं, ये क्योंकि वैसे तो इंटरेस्टेड बहुत लोग होते हैं लेकिन ऑनलाइन इस टाइम कम है, तो उस टाइम आपको टारगेट उन लोगों को करना है। वैसे तो ये बच्चे खेलेंगे नहीं, तो अबाउट एटीन, 18 से लेके 30 तक या 40 तक आप जा सकते हो, 50 तक भी जा सकते हो इस सिचुएशन में। ये आपके टारगेटेड ऑडियंस रहेंगे, इस एज के जो रहेंगी ये आपके टारगेटेड ऑडियंस रहेंगे, ठीक है। वैसे गैम्बलिंग एप्लीकेशंस में अर्निंग बहुत ज्यादा होती है, लेकिन टारगेटेड ऑडियंस आपके बहुत कम रहते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपको टारगेट करना है। पहले आपको अपने application को देखना है, समझना है कि आपका application कौन सी कैटेगरी का है, ठीक है। अगर तो एजुकेशन है तो एजुकेशन मतलब उस ए, कितने उम्र के बच्चे पढ़ सकते हैं आपके एप्लीके-, आपका जो बुक है उस हिसाब से आपको टारगेट करना है, ठीक है। अब बात करते हैं, जब आप टारगेट ऑडियंस सेलेक्ट कर लेते हो, आपको कैटेगरी आपको मिल गया कि आपका एजुकेशन है, e-commerce application है, इस हिसाब से इतने एज के पीपल्स आपके application को डाउनलोड करेंगे और वो यूज करेंगे, ठीक है। उस कंडीशन में उसके बाद आपको जो तीसरा वाला पॉइंट मैं कवर करता हूँ, तीसरा पॉइंट ये है दोस्तों, उस टाइम आप अपने एप्लीकेशन को पेड भी रखोगे तो भी वो सेल होगा। आप अभी मैं थोड़ा इसको डिटेल में बताता हूँ एग्जैक्टली मैं क्या बोलना चाहता हूँ। मैं ये बोलना चाहता हूँ, आपका एप्लीकेशन पेड आप रखो, मतलब आपका समझ के चलो कि आपके एग्जाम्पल के तौर पे आपने एक एजुकेशन का ऐप बनाया, ठीक है। एजुकेशन के ऐप में आपने फाइव बुक्स को फ्री रखा है, आपके टारगेटेड ऑडियंस आपको पता है फोर्टीन से लेकर आप ट्वेंटी फोर तक आपके पूरे टारगेटेड ऑडियंस है, इनके बीच में ही आपने प्रमोट किया है। अब इनके बीच में अगर आप दो चार बुक पेड भी लाओगे ना कि ये मेरा बुक बहुत प्रीमियम है, इसमें मैंने और एक्स्ट्रा मेहनत करके अच्छे कंटेंट डाले हुए हैं या अच्छा बुक है आपको पढ़ना चाहिए, उस टाइम वो पेड भी सेल हो जाता है क्योंकि वो आपके टारगेटेड ऑडियंस के बीच में है। अगर मैं मेरे चैनल पे कुछ नए ऑफर्स को लाऊं या सेल करूं कुछ नया प्रोडक्ट को, तो जो नहीं भी खरीदने वाला होगा वो भी खरीदेगा, क्योंकि मेरे पास है ही सिर्फ टारगेटेड ऑडियंस। बस मुझे मेरा काम है उनको अच्छे से कन्विंस करना, उसके बेनिफिट्स को उनके सामने रखना, ठीक है। तो ये होता है कंप्लीट दोस्तों टारगेटेड ऑडियंस एप्लीकेशन। अब आपको समझना है, अभी तक आपने एप्लीकेशन बनवा लिया है या बनवाने जा रहे हैं, तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये सोचना है कि आपका जो कैटेगरी या फिर, या फिर जो भी आपने सोचा है आपका किन कैटेगरी में आता है आपका एप्लीकेशन, वो किन एज के लिए आता है, किसके लिए है और वो कितना आपको रेवेन्यू जनरेट करके दे सकता है, ठीक है। मेरा पर्सनल सजेशन रहेगा, अगर देखो दोस्तों टारगेटेड ऑडियंस में फायदा बहुत है, अच्छा खासा आप इसमें अर्निंग कर सकते हो, ठीक है। एप्लीकेशन जब भी आप बनवा रहे हो, इसमें जो वेज रहते हैं ना, एक बेस्ट फाइव वेज रहते हैं इसके अर्निंग के, वो एक्चुअली मैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि वो बेस्ट फाइव वे क्या है, ठीक है। लेकिन आपको इतना याद रखना है कि टारगेटेड ऑडियंस अगर आपके पास है, मेरा पर्सनल सजेशन है, कभी भी आप याद रखिए, टारगेटेड ऑडियंस के बीच में अगर आप पेड भी कुछ डालते हो वो फटाफट सेल होता है, मतलब एक रेवेन्यू जनरेट करने का सबसे बेस्ट वे है वो। आई होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। मेरी नॉलेज शायद <clears throat> मैं हमेशा मेरे कुछ जो भी मुझे ऐसा नया लगता है आपको बताने के लिए, मैं आपको मेरे वीडियो में हमेशा शेयर करता रहता हूँ। तो उस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा अगर आपको मेरा वीडियो या टॉपिक पसंद आया होगा तो। और हाँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, वो जो बेस्ट फाइव वेज है मैं बताऊंगा इसके बाद मेरे आने वाले नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।